Dharmaraja sports विपक्ष शिवा स्पोर्ट्स हा दुसरा सामना BPL 2024 मधील आपल्याला पाहायला मिळेल. आज पहिल्या सामन्यामध्ये राजिंग भिवंडी स्टार संघाने विजय संपादन केलेले आहे, विजयाचं खातं ओपन केलेलं आहे. आणि इथे मात्र आपण पाहतोय दुसरा सामना हा सुरू होईल. फ्लडलाइट्स ऑन झालेले आहेत. दुधी प्रकाशामध्ये डी डी ग्राउंड भिनार नाहून निघालेलं आहे. भिवंडी प्रीमियर लीग स्पर्धेचं उत्कृष्ट आयोजन आपल्याला पाहायला मिळतंय आणि फ्लड लाईटमध्ये नक्कीच हा पूर्ण सामना आपल्याला पाहायला मिळेल. धर्मराजा संघाकडून दोन्ही सलामीचे फलंदाज आता मात्र मैदानामध्ये आलेले आहेत आणि समालोचन कक्षामध्ये पुन्हा एकदा जॉईन होत आहेत कॉम बॉक्समध्ये. Sadiq Babe sir, welcome sir, आपलं हार्दिक स्वागत आहे कॉम बॉक्समध्ये. Two opener on the ground, दोन्ही सलामीचे बॅटर आता मात्र मैदानामध्ये आपल्याला पाहायला मिळत आहेत. स्ट्रायकर फलंदाज आपल्याला पाहतोय निहार म्हात्रे, मॅन फ्रॉम कामतघर, तर नॉन स्ट्राईकला आपल्याला पाहायला मिळतोय फलंदाज वैभव माली, मॅन फ्रॉम मानकोली. आणि गोलंदाजीला सुरुवात करेल शिवा स्पोर्ट्स संघाकडून गोलंदाज आपण पाहतोय योगेश भोईर, मॅन फ्रॉम हिवाली. पी वनचं पहिलं षटक योगेश भोईर याच्या हातामध्ये आपल्याला पाहायला मिळतंय. दोन क्षेत्ररक्षक ऑलराऊंडमध्ये तैनात केले गेले आहेत. पी वनच्या पहिल्या षटकामध्ये इतर क्षेत्ररक्षक तीस षटकाच्या सर्कलमध्ये आपण पाहतोय. थर्ड मॅन फायनल एक वीस एफमध्ये पॉईंट बॅकवर्ड कौरपणे आपल्याला पाहायला मिळतोय. त्यानंतर मिड ऑफ थर्टी सर्कलमध्ये आपण पाहतोय. इथे मात्र पुढे जाऊन खेळण्याचा प्रयत्न, पावलांचा वापर करून खेळण्याचा प्रयत्न होता. चेंडू आकाशामध्ये उभा राहिलेला आहे. कॉटन बॉलचरपणे पहिला फलंदाज गोल्डन डकवर बाद होताना निहार म्हात्रे बॅक टू पॅव्हलियन. संघनायक इथे मात्र डकवर बाद होताना
वाकई में शुभा धुमाल बहुत बड़ी wicket, captain set back to the pavilion. और योगेश भुईर ने बता दिया है कि बाली ट्रॉफी 2023 के वह ऐसे ही बीसी फोर सिटी क्रिकेट के मैन ऑफ द सीरीज नहीं थे, one of the class allrounder. Hiwali express पहली गेंद पर पटरी पे चलती हुई।
नक्कीच पटरीवर आपल्याला पाहायला मिळतोय हिवाळी एक्सप्रेस योगेश भोईर. भोईरने मात्र संघनायकाला बाहेरचा रस्ता दाखवलेला आहे. पहिला फलंदाज बाद झालेला आहे निहार म्हात्रे, ज्याला खाते उघडण्याची संधी इथे मिळाली नाही.
पहिल्या चेंडूवर विकेटचं खुराक प्राप्त करताना आपण पाहतोय योगेश भोईर हा गोलंदाज अर्ली ब्रेक थ्रू अगदी पहिल्या चेंडूवर त्यांनी मिळवून दिलेलं आहे. New batter king of ring पॉवरप्लेचा बादशाह फलंदाज आता मात्र Nandan Patil man from Kalher one down पोझिशनला खेळण्यासाठी आलेला आहे. पहिल्या चेंडूवर विकेट प्राप्त केल्यानंतर मात्र आत्मविश्वास वाढलेला असेल योगेश भोईर या गोलंदाजाचा. पाहूया त्या आत्मविश्वासाने गोलंदाजी करेल का की मात्र आता समोर किंग ऑफ रिंग जो पॉवरप्लेच्या षटकामध्ये उत्कृष्ट खेळ खेळण्यासाठी माहीर आहे तो फलंदाज आता मात्र स्ट्रायकर पाहायला मिळतोय. इथे मात्र मिस टाइम फटका चेंडू हवेमध्ये क्षेत्ररक्षक चेंडू खाली आणि सॉफ्ट डिसमिसल आल्या पावली माघारी परताना आपण पाहतोय नंदन पाटील तू चल माय आया अशी स्थिती सध्या पाहतोय धर्मराजा स्पोर्ट्स संघाची.
कमाल की शुरुआत, कमाल की शुरुआत हम देख रहे हैं शिवास स्पोर्ट की। राहुल गुप्ता फैम टीम और दो पे दो झटके दिए हैं। ये देखिए ऑफ स्टंप के बाहर से नंदन पाटिल ने मारा, किंग ऑफ रिंग, रिंग को क्लियर करना चाहते थे, ऊपर लगी, मिस्क्यू शॉट था और दो पे दो wicket. What a bowling from Hiwali Express Yogesh Bhoir. Look at that, around the off stump, try to pull that ball top edge and rose to backward square leg. No mistake made by uh, deep area and finally batsman back to the dugout.
सलग दोन चेंडूमध्ये दोन विकेट आपल्याला पाहायला मिळतात. विकेट हॅट्रिकवर आता मात्र हिवाळी एक्सप्रेस योगेश भोईर येऊन पोहोचलेला आहे. चांगली गोलंदाजी तिखट मारा आपण पाहतोय टिचून गोलंदाजी करताना दोन चेंडू आणि दोन चेंडूवर दोन विकेट सटकावलेले आहेत. चांगली सुरुवात, अगदी स्वप्नवत सुरुवात, यापेक्षा चांगली सुरुवात नक्कीच क्षेत्ररक्षण करणारे शिवा स्पोर्ट्स संघासाठी काय असेल. सध्या हिवाळी ऋतू सुरू आहे आणि हिवाळी ऋतूमध्ये हिवाळीचा हा गोलंदाज मात्र आपण पाहतोय हॉट परफॉर्मन्स देताना सलग दोन चेंडूमध्ये दोन फलंदाजांना त्यांनी माघारी धाडलेलं आहे आणि आता मात्र विकेट हॅट्रिक बॉल, विकेट हॅट्रिकवर गोलंदाज योगेश भोईर. इथे मात्र विकेट हॅट्रिकची संधी आहे, पाहूया विकेट हॅट्रिक पूर्ण होईल का. आणि येस, BPL भिवंडी प्रीमियर लीग स्पर्धेमधील पहिली wicket hat-trick man from Hiwali Yogesh भोईरच्या नावे.
तालियां होना चाहिए योगेश भोईर के लिए। What a bowler is. ये देखिए विकेट हैट्रिक पे ऑफ स्टंप के बाहर से खेलना चाहते थे, भाविक बजा गए, गेंद ऊपर रही और कोई गलती नहीं मिड ऑफ पे, विकेट हैट्रिक आता हुआ। कमाल की बॉलिंग करें हिवाली एक्सप्रेस योगेश भोईर। आइए देखते हैं फिर से PRINCE MOVIES के माध्यम से विकेट हैट्रिक।
BPL सीझन फोर मधील पहिली विकेट हॅट्रिक आपण पाहतोय हिवाळी एक्सप्रेस योगेश भोईरच्या नावे. पहिली विकेट हॅट्रिक पूर्ण करताना आपण पाहतोय योगेश भोईर.
योगेश भोईर पहले बैट्समैन बन, पहले गेंदबाज बने जिन्होंने विकेट हैट्रिक। ये देखिए किस तरह का पूरा विकेट हैट्रिक। ये दूसरा विकेट नंदन पाटिल आउट हुए थे, मिस्क्यू पुल शॉट था, बैरिया ने गलती नहीं की और ये भाविक बजागे ऑन द राइज खेला था, ऑन साइड में खेलने की कोशिश, लीडिंग एज और मिड ऑफ पे एक अच्छा कैच। करण, करम, करण कदम ने इस कैच को लिया। विकेट हैट्रिक, क्या शुरुआत है शिवास स्पोर्ट की राहुल गुप्ता फैम टीम।
हा स्वप्न सुरुवात म्हणता येईल. सलग तीन चेंडूमध्ये तीन, तीन विकेट. इथे मात्र स्लाइस करण्याचा प्रयत्न, इथे आपण पाहतोय चेंडू निघून जातोय यष्टीरक्षकाच्या त्यामध्ये थोडासा दडपणाखाली आता मात्र पाहतोय आपण फलंदाजी करणारा संघ.
देखिए की ऑफ कामतगर अमोल पाटिल एक्सपीरियंस को ऊपर भेजा है, वो भी अतिरिक्त उछाल से चकमा खा गए। This is the fast and furious bowling from Yogesh Bhoir, Hiwali Express right on the target.
अगदी बरोबर, योग्य ट्रॅकवर आपण पाहतोय हिवाळी एक्सप्रेस चालताना. इथे केवळ चेंडूला दिशा दिली, लेटकरचा फटका आपण पाहतोय थर्डमॅन रिझनमध्ये एका धावेने स्वतःच आणि संघाचा अकाउंट की ऑफ कामतघर अमोल पाटील यांनी
देखिए मैं ये नहीं कहता कि भिवंडी के कमेंटेटर बहुत अच्छे हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि भिवंडी के कमेंटेटर्स के पास नॉलेज बहुत अच्छा है। बहुत सही आकलन किया, लेट कट किया था वहाँ बल्ले के फेस को खोलते हुए सुभाष धुमाल ने जिस तरह आकलन किया, एक पर तीन।
एक ओव्हर तीन अशी नाजूक स्थिती सध्या आपण पाहतोय फलंदाजी करणाऱ्या संघाची. पण या स्थितीमधून मात्र सावरावं लागेल, संघाला आवरावं लागेल आणि ते आवरण्याचं काम मात्र या जोडीला करावं लागेल. पूर्णपणे मदार आता मात्र या जोडीवर येऊन ठेपलेले आहे, कारण नाजूक स्थिती संकटामध्ये पहिल्याच षटकामध्ये सापडलेला आहे धर्मराज हा संघ.
Thank you commentary box. आइए अब हमारे बीच में आर के फ्रीट एंड एम जे स्पोर्ट्स के रजी कुंवारी साहब आ चुके हैं। वेलकम रजी भाई, आपका स्वागत है।
इथे मात्र आपण पाहतोय जागून खेळण्याचा प्रयत्न, टॅप करण्याचा प्रयत्न होता, मात्र चेंडू सरळ निघून जातोय यष्टीरक्षकाच्या हातामध्ये. इकॉनॉमिकल षटक आपण पाहतोय गोलंदाज वैभव भोईर याचा कम खर्चीला और फुल चर्चेला.
बिल्कुल, लेकिन बीपीएल सीजन 4 फुल चर्चीला और फुल खर्चीला आप देख रहे हैं। स्वागत है आप सभी का। कमाल का ओवर खत्म किया, ये देखिए पूरा ओवर दिखाया जा रहा है। कमाल का टेलीकास्ट कर लो दुनिया मुट्ठी में। ये दूसरा विकेट नंदन पाटिल आउट हुए थे, मिसकी हुक शॉट था, स्क्वायर लीग पे खिलाड़ी थे बैरिया, दीप बैरिया, और ये भाविक बजागे पुल करना चाहते थे लीडिंग एज मिड ऑफ पे सॉफ्ट डिसमिसल, करण कदम ने कोई गलती नहीं की, ये गेंद बाल बाल बच गए और फिर अमोल पाटिल ने बल्ले के फेस को खोलकर लेट कट किया, फ्लाई स्लिप में एक रन, ये आखिरी गेंद फिर बीट किया यतीन मडवी को।
वैभव माली को। Vaibhav Mali man of the series रहे थे एमजे सुपर लीग में।
योगेश भोईर अ, हिवाळी एक्सप्रेस यांनी आपलं नक्कीच अ, षटक पूर्ण केलेलं आहे आणि या षटकामध्ये आपण पाहतोय फक्त एकच धाव खर्च केलेले आहे. तीन अ, सफलता अर्जित केलेली आणि BPL सीझन फोरची पहिली विकेट हॅट्रिक आहे त्याच्या नावे.
देखिए विकेट कीपिंग कर रहे हैं फरदीन काजी, ये बहुत हॉट खिलाड़ी हैं। पहली गेंद बहुत बढ़िया गेंद, विकेटों के ऊपर से निकल गई, अमोल पाटिल को बीट करती हुई फरदीन काजी के पास। कमाल की गेंद फाइक अंसारी की। टीम के कैप्टन है शिवास स्पोर्ट्स के राहुल गुप्ता, फैम टीम है, जबकि साईनाथ पवार और नीलेश चौधरी फैम टीम है धर्मराजा स्पोर्ट्स ताडाली। इस मरतबा पुल कर दिया है, बहुत खूबसूरत शॉट, गेंद पहले बाउंस पर, 4 रन। कहते हैं कि experience is not only best teacher but also best feature. खराब गेंद नहीं थी, हल्की सी शॉट थी, अपने आप को क्रीज में पीछे किया, ऑफ स्टंप के बाहर से पुल पावरफुल, 4 रन।
नक्कीच बॅकफुटवर जाऊन हा फटका केला आपण रिप्लेमध्ये दे-, देखील धाव, अ, बघू शकता. तेवढा चेंडू आखूड टप्प्याचा नव्हता, मात्र पुलचा अतिशय सुरेख फटका पाहायला मिळतोय.
अगली दो टीमों को दयानंद चोरगे टॉस बॉक्स में थाना जिला ग्रामीण रत्न दयानंद चोरगे टॉस बॉक्स में जुड़ जाना है। जागृत मराठा प्रदीप पाटिल उर्फ पप्पू सेठ और बर्फानी बाबा दिनेश चौधरी और रोहित चौधरी फैम टीम। फाइक अंसारी, अमोल को गति परिवर्तन कटर थी, समझ ही नहीं पाए। यस, आप जाकर अंपायर की उंगली आसमान में आउट दिया है। आइए देखते हैं किस तरह से आउट हुए। अच्छा बाउंस भी था वहां पर, बल्ले का सिरा लेकर गेंद विकेट कीपर के पास। फरदीन काजी ने कोई गलती नहीं की और 5 रन पे लगने वाला ये चौथा झटका है। ये है क्रिकेट। पहले में हमने देखे 97, अब अंडर 10 में लगभग 5 रन पे 4 विकेट।
अगदी बरोबर, अ, कटरचा चांगला वापर इथे गोलंदाजाने केलेला आहे. अ, पहिला जो सामना झाला होता त्या सामन्यामध्ये नक्कीच, अ, फ्लडलाईट्स ऑन झाल्या नव्हत्या. दिवसा तो सामना आपल्याला खरं तर पहिला डाव पाहायला मिळाला होता आणि त्या डावामध्ये दिवसा चांगली फलंदाजी फलंदाजाने केली होती. आता मात्र फ्लडलाईट्स ऑन झालेले आहेत आणि फ्लडलाईट्समध्ये तेवढं सोपं नसणार आहे इथे मात्र फलंदाजासाठी. आणि ते चित्र इथं पाहायला मिळतं. अगदी पहिल्याच, अ, षटकामध्ये धर्मराजा संघ बॅकफुटवर ढकलला गेलेला आहे आणि त्याच्या पावलावर पाऊल ठेवून गोलंदाजी करताना आपण बघतोय ऑल इंडिया आयकॉन प्लेअर एसटेनच्या मागे त्याचा एक्सपिरियन्स नक्कीच या सामन्यामध्ये आपल्याला पाहायला मिळाला. फाईक अन्सारी चांगली गोलंदाजी करताना.
कमाल की बॉलिंग हो रही है शिवास स्पोर्ट्स की तरफ से।
अल्ताफ बाली के शो में शिवास स्पोर्ट्स का हमेशा सुपर से ऊपर परफॉर्मेंस रहा है। चाहे बाली ट्रॉफी का ऐतिहासिक दिन 12 मार्च, हाईएस्ट पार्टनरशिप, हाईएस्ट स्कोर। इस मरतबा हल्के हाथों से गेंद को पॉइंट पे खेला है, अच्छा स्ट्रोक, एक रन बनाया बैट्समैन PAVAN KENE ने। एवन पवन पहली मर्तबा कहते हैं ना ऊंट पहाड़ के नीचे आया है, गर्म पानी में आए, 6 रन। लेकिन ये खिलाड़ी बहुत खास है, इसीलिए तो धर्मराजा स्पोर्ट्स को इसकी आस है। 6 रन 4 विकेट। पर
नक्कीच पूर्णपणे जरूरत आता मात्र धावांची आहे आणि धावांसाठी हे दोन फलंदाज नक्कीच, अ, पाहूया जातील.
फाइक अंसारी, अच्छी गेंद, घूम के मारने की कोशिश, विकेटों के ऊपर से निकल गई डॉट गेंद। देखिए फरदीन काजी को देखिए, इतने बड़े खिलाड़ी क्यों हैं? क्योंकि हर गेंद पे वो फील्डिंग को मायना करते हैं। कमाल के खिलाड़ी हैं। रात हो या दिन, एक ही स्लोगन मुंबई में चलता है या TENNIS CRICKET में, रात हो या दिन, हर दिन फरदीन। फाइक अंसारी स्विंग करने की कोशिश, इस मर्तबा देखना है क्या कुछ हुआ है। अंपायर हमारी तरफ मुड़े, वाइट, एक रन आता हुआ स्कोर में। आप जाकर स्कोर 7 पे पहुंचा है, 7 रन 4 विकेट। धर्मराजा स्पोर्ट तादादी टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करती हुई। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा भिवंडी प्रीमियर लीग में आप देख रहे हैं। फाइक अंसारी सामने की ओर से आते हुए, भिनार विलेज एंड से मुड़ते हुए, वैभव माली से काफ़ी उम्मीदें हैं, बहुत अच्छे स्ट्रोक प्लेयर हैं। फुल टॉस गेंद, इस मर्तबा स्लॉग कर दिया है, गेंद आसमान में है, फील्डर नीचे आ रहे हैं, लेकिन देखना है क्या कुछ हुआ है वहां पर। इस बीच बल्लेबाजों ने केवल एक रन लिया है, क्या एफर्ट है वहां पर। सुभाष, क्या कहेंगे इस एफर्ट को?
नक्कीच, अ, प्रयत्नांची पराकाष्ठा पाहायला मिळाली होती. चांगले एफर्ट आपल्याला पाहायला मिळतोय, कौतुक का करावं लागेल.
यस, उमर खान थे वहां पर। ओहो, आज के एफर्ट पहले माजिद बोबड़े का, अब उमर खान का। 2 ओवर की समाप्ति, पावर प्ले पुअर प्ले साबित होता हुआ, 8 रन 4 विकेट।
पॉवर प्लेच्या षटकामध्ये पॉवर प्ले नक्कीच पाहायला मिळतोय. खरं तर पॉवर प्ले फलंदाजांसाठी ओळखला जातो. इथे मात्र फलंदाजाने पॉवर प्लेच्या षटकामध्ये पॉवरफुल फलंदाजी केली नाही, मात्र गोलंदाजाने पॉवरफुल गोलंदाजी केलेली आहे. पहिले षटक नावे राहिले होते ते, अ, हिवाळी एक्सप्रेस योगेश भोईरच्या आणि दुसरं षटक फाईक अन्सारीने चांगलं हाताळलेलं आहे.
योगेश भोईर याला मात्र कंटिन्यू ठेवलेलं आहे.
देखिए कप्तानी लाजवाब कर रहे हैं फाइक अंसारी, योगेश भोईर को कंटिन्यू रखा गया और फरदीन काजी लगातार फील्ड सजा रहे हैं। जितने भी ऑल इंडिया आइकॉन आए स्पेशली उनका हम हार्दिक स्वागत करते हैं अल्ताफ बाली बीसी फोर और पायनियर स्पोर्ट्स क्लब की तरफ से। ये वो सितारे हैं जो बीपीएल में रंग भर रहे हैं।
नक्कीच स्टारकास्ट आपण पाहतोय सितारे जमी पे आणि या भिनार ग्राउंडवर आज मात्र टेनिस क्रिकेटमध्ये तारे सितारे आपल्याला पाहायला मिळत आहेत. योगेश भोईर याला कायम ठेवलेलं आहे, ज्याने पहिल्या षटकामध्ये बी पी एल सीझन फोरमधील पहिली विकेट हॅट्रिकसुद्धा पूर्ण केलेली आहे. विक्रम त्याने प्रस्थापित केलेला आहे. विकेट हॅट्रिक घेणारा पहिला गोलंदाज या बी पी एल फोरमधील बनलेला आहे. इथे मात्र करार स्ट्रेट ड्राईव्हचा फटका स्वतःच्या फालतूमध्ये नक्कीच अडवण्याचा प्रयत्न, मात्र एक धाव घेण्यापासून रोखू शकले नाही फलंदाजाला. कडक फटका आपल्याला पाहायला मिळाला होता. धावसंख्या सिंगलने हलूच पुढे शकते धावफलकावर नऊ धावा.
देखिए सुभाष, अभी तक कोई बड़ा स्ट्रोक नहीं आया है, इसका कारण है bowling has been outstanding and fielding has been terrific.
A one पवनवर मात्र लक्ष असणार आहे, कारण चोवीस हजार पॉईंटने हा खेळाडू नक्कीच बी पी एल ऑप्शनमध्ये आपल्याला पाहायला मिळालेला आहे. सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन नक्कीच ए वन पवन असेल आणि पवन केनेकडून भरपूर अपेक्षा असतील धर्मराजा स्पोर्ट्सला.
दोनों इनिंग में मैं दोनों इनिंग में बारह तेरह
इथे मात्र कार्पेटचे सहारे चेंडू निघून जातोय. लॉंग रिझनमध्ये फाय अन्सारी तिथे आहे. प्रोटेक्शन पाहायला मिळते फाईक अन्सारीच्या रूपाने. फक्त एकच धाव, एका धावेपेक्षा अधिक नाही. हा टिचून गोलंदाजी केली जाते. या पहिल्या षटक योगेश पोऱ्याचं चांगलं राहिलं होतं आणि आपल्या स्पेलमधील हे शेवटचं सांघिक तिसरं षटक चांगल्या प्रकारे हाताळताना आपल्याला पाहायला मिळते. एकेरी धावेने धावफलक हलता ठेवलेलं आहे या Dharmaraja Sports संघाच्या फलंदाजाने. इथे मात्र ऑन साईडला चेंडू डोलले आहे, क्षेत्ररक्षक चेंडू खाली. इथे मात्र आला होता, मात्र झेल होऊ शकला नाही. जीवदान मिळतं फलंदाजाला.
बड़ी गलती की है, बड़ी गलती की है, क्योंकि यहाँ विकेट गिरता तो दबाव लगभग हंड्रेड परसेंट होता। स्ट्रेट फॉरवर्ड कैच था, बिल्कुल गोदी में आया था, छोड़ दिया।
धावसंख्या एकने वाढते, अकरा धावा. चार फलंदाज बाद झाले आहेत आणि चारही फलंदाज आपण पाहतोय चांगले फलंदाज बाद होऊन फॅलमध्ये परतलेले आहेत. इथे मात्र गुडघ्यावर बसून खेळण्याचा प्रयत्न, फटका फसलेला आहे, क्षेत्ररक्षक दुरून चेंडूपर्यंत आला होता, मात्र इथे झेल अवघड होता.
तोपर्यंत वेल होता फलंदाजाकडे धावा पूर्ण करण्याचा दोन धाव फलंदाज पूर्ण करतायत.
शुभात देखिए, किस्मत का साथ जिंदगी में भी चाहिए और खेल में भी। वाकई में दोनों शॉट में लक फैक्टर काम कर रहा है। हालांकि भरपूर कोशिश कर रहे हैं योगेश भोईर।
नक्कीच आणि दोन्ही फलंदाजांना इथे मात्र जीवदान मिळालेलं आहे. या अगोदर चेंडूवर जीवदान वैभव याला मिळालं होतं आणि त्यानंतर आता पवन केनीला देखील जीवदान मिळालेलं आहे. पाहूया जीवदानांचा फायदा हे दोन्ही बॅटर उचलतील का, कारण नाजूक स्थिती सध्या आपण पाहतोय या Dharmaraja Sports ताडाले या संघाची. संकटामध्ये खरं तर हा संघ सापडलेला आहे. त्याचं कारण आपण पाहतोय शिवास स्पोर्ट्स संघाच्या गोलंदाजाने अगदी टिचून गोलंदाजी केलेली आहे. योगेश भोईर आपल्या स्पेलमधील शेवटचं षटकात आलतोय. सामोर जाईल फलंदाज पवन केने. ऑन साईडला चेंडू आलेला आहे, क्षेत्ररक्षक तिथे आहे आणि इथे फक्त एकच धावेवर समाधान मानावं लागेल. काय गोलंदाजी करताना आपण पाहतोय गोलंदाज योगेश भोईर याला.
शुभात देखिए कितना प्रेशर है कि पवन केने भी खुल के बल्लेबाजी नहीं कर पा रहे। मैं अक्सर कहता हूं कि प्रेशर में बड़े-बड़े रति महारथी सूरमा ढेर हो जाते हैं।
थैंक यू कमेंट्री बॉक्स। आइए अब हमारे बीच में तशरीफ लाते हुए साबिर अंसारी साहब इंशा बुरका हाउस के। वेलकम साबिर भाई, आपका स्वागत है।
मोठ्या फटक्यांपासून आतापर्यंत वंचित ठेवलेलं आहे या Dharmaraja Sports ताडाले संघाच्या फलंदाजांना. शिवा स्पोर्ट्स संघाच्या गोलंदाजांनी पूर्णपणे संघर्ष करताना आपण पाहतोय या फलंदाज मोठे फटके पाहायला मिळत नाही. योगेश भोईर व्यापिटाईज इन करून बोलताना यावेळी सामना करेल फलंदाज वैभव. इथे मात्र खोलवर टप्प्याचा चेंडू अगदी खोदून काढण्याचा प्रयत्न होता आणि इथे फक्त एकच धाव, एकेरी धावेने धावफलक हलता ठेवलेला आहे. तीन षटकांची समाप्ती झाली आहे. तीन षटकांची समाप्तीनंतर पंधरा धाव योगेश भोईर यांनी आपला स्पेल पूर्ण केलेला आहे. आपल्या कोट्यामध्ये त्याने फक्त आठ धावा खर्च केलेल्या आहेत आणि तीन महत्त्वाचे विकेट, विकेट हॅट्रिक्स पूर्ण केलेले आहेत.
कमाल की बॉलिंग की। देखिए हमारे को, आ, स्पॉन्सर है फ्रेश ड्रॉप्स ऑयल। दोस्तों ये वो ऑयल है जो प्योर आपको मिलेगा, चाहे सरसों का हो चाहे बादाम का हो। ये हमारे दर्शकों को बताया जा रहा है। धीरे धीरे पैक क्राउड हो रहा है और आसिफ अंसारी इसके प्रोपराइटर हैं। अगर आपको ओरिजिनल कोई भी ऑयल चाहिए तो फ्रेश ड्रॉप ऑयल में ज़रूर जाइए और अपनी सेहत बनाइए, क्योंकि मिलावटी ज़माने में आपको अगर ओरिजिनल कोई ऑयल मिलेगा जो आपकी सेहत के लिए काफ़ी है तो वह है फ्रेश ड्रॉप ऑयल्स, आसिफ अंसारी के देन। तीन ओवर की समाप्ति, पंद्रह रन चार विकेट। ये नहीं भूलना चाहिए कि पवन केने वहाँ पर है। Even Pawan is there, he is the class player. देखना है कि फरदीन काजी अब मोर्चे पे फाइक अंसारी कंटिन्यू है। योगेश भोईर का बॉलिंग एनालिसिस 8 रन देकर 3 विकेटें 2 ओवर में हासिल की। इससे ज़्यादा कोई क्या दे सकता है गेंदबाज। फाइक अंसारी सामना करेंगे बैट्समैन वैभव। वैभव का भी कैच छूटा। देखना है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कैच छूटने की घटना के बाद बहुत कुछ हुआ। 4 पे छूटा, 264 ठोक डाले थे रोहित ने। इस मरतबा ड्राइव किया गेंद को मिड ऑफ पे, अच्छी गेंद आगे रखी हुई गेंद थी। देखिए रोहित शर्मा ने जो 264 रन बनाए उसका एक रिकॉर्ड है कि 33 चौके एक इनिंग में सबसे ज़्यादा चौके उन्होंने लगाए थे। और TENNIS CRICKET भिवंडी बीसी फोर में ये रिकॉर्ड नाम है सूरज केने के, एक इनिंग में 14 चौके।
नक्कीच वडघर चषकामध्ये सूरज केने यांनी हा कारनामा केला होता.
25 जनवरी को वो कारनामा अंजाम दिया था। पिछले मैच में विजेंद्र का कैच कितना महंगा पड़ा था। जीतने होंगे मैच तो पकड़ने होंगे कैच। मैदान में आज ऑल इंडिया आइकॉन फरदीन काजी को आप देख रहे हैं, जबकि धर्मराजा की तरफ से बिग बर्ड जिन्होंने बीपीएल सेकंड में डबल हैट्रिक किया था, राकेश प्रभु। फाइक अंसारी सामने की ओर से आते हुए पवन को गेंद को खेल दिया है सीधा, लेकिन वहां पे थे फील्डर और ये विकेट सबसे बड़ी विकेट। योगेश भोईर, आज आपको लगता नहीं कि हर जगह योगेश भोईर के जलवे हैं और आखिरकार पवन जो दबाव था उसको छाटने गए, लेकिन दबाव को और बढ़ा गए।
आज सगळीकडे योगेश भोईरच आपल्याला पाहायला मिळतोय, कारण योगेश भोईर याच्या माध्यमातून विकेट हॅट्रिक ही बी पी एल फोरमधील पाहायला मिळते आणि हा झेल घेताना योगेश भोईर पाहायला मिळतोय.
जागृत मराठा के कैप्टन और बर्फानी बाबा के कैप्टन, आप दोनों को ऑफिशियल कॉल दिया जा रहा है। अगला मैच आपके बीच में है, आपको दयानंद चोरगे टॉस बॉक्स से जुड़ जाना है। दयानंद चोरगे साहब टॉस बॉक्स से जुड़ जाना है। नए बैट्समैन मरता क्या ना करता, ऑल इंडिया आइकॉन राकेश प्रभु आए।
निम
बिग बट, बहुत ऊंचा कद है, लेकिन ज़रूरत है ऊंचे शॉट की, क्योंकि 16 पे 5 विकेटें गिरी है। बहुत निराशाजनक परफॉर्मेंस हम देख रहे हैं यहाँ पर टीम धर्मराजा स्पोर्ट्स ताडाली का।
अगदी बरोबर आहे. निम्मा संघ गारद झालेला आहे, कारण पाच फलंदाज बाद झालेले आहेत आणि आता मात्र पूर्णपणे मदार all India icon player Rakesh Prabhu big bird of tennis cricket याच्यावर येऊन ठेपलेले आहे.
खेल की शुरुआत होती हुई फाइक अंसारी। अब तक फाइक ने दो विकेटें ली है। Captain leading from the front. जब कप्तान अच्छा खेलता है सुभाष तो टीम का उत्साह बढ़ जाता है।
अगदी बरोबर, आणि तेच चित्र आपल्याला पाहायला मिळते. Captain leading front.
फाइक अंसारी प्रभु को लीडिंग एज और एक और विकेट। ये जश्न देखिए, कोई गलती नहीं की वहां पर हरीश।
हरीश हरीश केने चेंडू खाली आणि नक्कीच, अ, आता म्हणजे डगआउट्समध्ये कदाचित बाबे सर म्हणता, म्हणत असतील खेळाडू, हे प्रभू क्या हुआ.
बिल्कुल प्रभु भी नहीं चले, प्रभु भी डगआउट में शून्य का चश्मा पहन के। देखिए ड्राइविंग लेन से पहले ही खेल बैठे थे, जगह से खेला था, फुटवर्क साथ नहीं दे रहा था। मोबाइल में जहां नेटवर्क जरूरी है, क्रिकेट में फुटवर्क जरूरी है।
आणि चांगला ऑफ कटरचा नक्कीच, अ, इथे, अ, उपयोग देखील फाईक अन्सारीने केला होता.
एक्सलेंट सुभाष, एक्सलेंट, बहुत अच्छा आपने मार्क किया है, नोटिस किया है। गति को बहुत कंट्रोल कर रहे हैं और वेरिएशन पे ध्यान दे रहे हैं फाइक अंसारी।
गोलंदाजीमध्ये फाईक अन्सारीने एक चांगली कामगिरी केलेली आहे. खरं तर फाईक अन्सारीला सुरुवातीला फलंदाजीसाठी ओळखलं जात होतं, मात्र गोलंदाजीमध्ये नक्कीच त्यांनी खूपच सुधारणा केलेली आहे.
यस, और कह सकते हैं सुभाष हम के फाइक ने बल्लेबाजी का क्रम किया है टाइट। छह विकेटें गिरी हैं, तीन उनके हिस्से में।
क्या बात आहे, ज्याच्याबद्दल मी नेहमीच म्हणतोय एक फाईक वातावरण टाईट. सध्या वातावरण टाईट झालेलं आहे धर्मराजा स्पोर्ट्स ताडाले या संघाचं.
देखिए दर्शक भी कितने जुड़े हुए हैं बीपीएल से। सवाल कर दिया कि 25 जनवरी वडगर में 14 चौके कौन से सूरज ने लगाए थे, तो सूरज केने गोरसई छह गेंदों में छह चौके भी लगाए थे, वो भी कीर्तिमान है उनके पास। और गोरसई की आवाज़ ही मेरे साथ है, वो गोरसई की नहीं बल्कि पूरी भिवंडी की आवाज़ है। 16 रन 6 विकेट। इस मरतबा बढ़िया ड्राइव, पैरों के सामने आउटफील्ड में ड्राइव लगाते हुए बैट्समैन अमोल ठाकुर एक रन। अमोल ठाकुर का खाता खुला, कुल स्कोर 17 रन 6 विकेट। पहले मैच में रन वर्षा और दूसरे मैच में रनों का कैद।
नक्कीच पहिल्या सामन्यामध्ये रन फेस्टिवल आणि इथे मात्र रनांचा दुष्काळ. धावांसाठी झगडताना संघर्ष संघर्ष करताना आपण पाहतोय सध्या फलंदाजांना.
फाइक अंसारी सामना करेंगे वैभव माली, उम्मीद की आखिरी किरण। राइट आर्म राउंड स्टंप्स आ रहे हैं।
स्विंग किया है, गेंद पीछे निकल गई है और अंपायर का इशारा चार रन। बहुत ही फाइन गई थी, हालांकि जहां खेलना चाहते थे वहां तो नहीं खेल बैठे, लेकिन चौका आता हुआ। कहते हैं कि पेमेंट पूरा मिलना चाहिए, चाहे फोन पे से मिले चाहे गूगल पे से।
नक्कीच धावा येणं खूप महत्त्वाचं होतं आणि इथे मात्र धावा येत आहेत, बुडत्याला काडीचा आधार.
चार ओवर की समाप्ति पे नाजुक स्थिति, कुल मिलाकर इक्कीस रन बने और विकेटों को हम देखें तो छह विकेटें गिरी है। तीन फाइक ने लिए, दो ओवर तेरह रन तीन विकेट, तीन लिए वैभव योगेश भोईर ने, दो ओवर आठ रन और तीन wicket, including BPL first hat-trick. देखिए हैट्रिक का जो कीर्तिमान हुआ सुभाष, बीसी फोर सीजन पिछला जो गया उसमें चौंतीस गेंदबाजों ने हैट्रिक किया और लास्ट के दो हैट्रिक, अ, भाटाले एक्सप्रेस पंकज माली ने किए थे, बाली ट्रॉफी के सेमीफाइनल में भी और फाइनल में भी।
अ, कालचा जो दिवस होता, अ, सिद्दीक बाबे सर एकोणीसशे अठ्ठेचाळीस, अ, खरं तर, अ, त्या दिवशी जिम लेकर यांनी डेब्यू केला होता आणि जिम लेकर एकमेव असा गोलंदाज आहे ज्या गोलंदाजाने पहिल्या इनिंगमध्ये म्हणजे एकाच कसोटीमध्ये एकोणीस विकेट घेण्याचा विक्रम त्याच्या नावे आहे.
बिल्कुल, और जो रनआउट भी किया था वो भी उन्होंने ही किया था। पहले इनिंग में चौहत्तर रन देके उन्होंने दस विकेटें ली थी और सेकंड इनिंग में तिरासी रन देकर नौ विकेटें ली थी। जिम लेकर बहुत ही ज़बरदस्त इंग्लैंड के। ओ बढ़िया गेंद खोल के रख दिया था बैट्समैन को, अधूरे मन से पुश करना चाह रहे थे अमोल ठाकुर।
हा पहिला गोलंदाज दहा विकेट घेणारा क-, खरं तर जिम लेकर होता, त्यानंतर अनिल कुंबळे आणि त्यानंतर न्यूझीलंडचा गोलंदाज एजस पेटल, पटेलने देखील हा कारनामा केलेला आहे.
यस, अनिल कुंबले ने उन्नीस सौ निन्यानवे में पाकिस्तान के सामने फिरोज शाह कोटला में लिए थे और वानखेड़े में एजाज ने। इस मरतबा विद द टर्न खेला, गेंद को बैकवर्ड पॉइंट पे बल्ले के फेस को खोलते हुए एक रन। स्कोर आगे सरकता हुआ पहुंचा है बाईस रन छह विकेटों के नुकसान पे।
सध्या शांत आणि संत क्रिकेट पाहायला मिळते.
थैंक यू कमेंट्री बॉक्स। तो आइए अब हमारे बीच में आगमन होता हुआ जागृत मराठा के, अ, ऑनर, अ, पप्पू सेठ का। वेलकम पप्पू सेठ, आपका स्वागत है। प्रदीप पाटिल जी वेलकम, आपका स्वागत है।
जागृत मराठा के ऑनर हमारे बीच पहुंच चुके हैं, प्रदीप सेठ उर्फ प्रदीप पाटिल उर्फ पप्पू सेठ, हार्दिक स्वागत है आपका बीपीएल में। इस मर्तबा जबरदस्त शॉट है, घूम के मारा है, छह रन।
दे घुमाके करणच्या विरुद्ध सहा रन आपण पाहतोय. या काय फटका केलेला आहे फलंदाजाने हे आपण पाहू शकता. घुटना टेक और सिक्सर देख.
गेंद बल्ले से निकली, उस पर स्टैंप लगा हुआ था छह रनों का। पहला जवाब यहां से मिला है वैभव माली की तरफ से और स्कोर अब जाकर उछलता हुआ अट्ठाईस पे पहुंचा है। स्टिल लॉन्ग वे टू गो, ये टोटल कोई भी कैप्टन देखना नहीं चाहेगा। निहार मात्रे जो टीम के कैप्टन थे, शून्य पे आउट हुए।
आणि तिथूनच मात्र नक्कीच, अ, विकेटची झडी आपल्याला पाहायला मिळते. अगदी पत्त्याच्या बंगल्याप्रमाणे हा डाव कोसळताना पाहायला मिळालेला आहे. प्रत्येक फलंदाजीने फक्त हजेरी लावण्याचं काम, अ, इथे पटावर केलेलं आहे.
करण पाटिल काफी चर्चाओं में आजकल। ओ घूमी घूमी अपील वहां पर आउट। क्या कैच पकड़ा है फरदीन काजी ने, नॉट इजी। गेंद इतनी घूम रही हो और थोड़ा ज्यादा बाउंस हो, गेंद बल्ले का किस लेकर फरदीन के महफूज हाथों में।
नक्कीच कौतुक करावं लागेल ज्याप्रमाणे हा झेल पकडलाय. आपण रिप्लेमध्ये देखील पाहू शकता. इसलिए तो हर दिन फरदीन, फरदीनची चर्चा नक्कीच, अ, दिन होय रात आपल्याला पाहायला मिळते. षटकानंतर विकेट, अ, प्राप्त करताना वारवर पलटवार करताना आपण पाहतोय करण पाटील. सातवा फलंदाज बाद झालेला आहे. न्यू बॅटर आता मध-, मध-, मैदानामध्ये येतोय एक्सपिरियन्स कंपेनर, अ, मुकेश मते.
आ, देखिए सुभाष, कहीं भी पार्टनरशिप पनप नहीं रही है और मुकेश मते को बहुत लेट ऑर्डर में भेजा है। हालांकि बहुत अच्छे स्ट्राइकर है, हर टीम का अपना गेम प्लान होता है, लेकिन गेम प्लान इस वक्त राहुल गुप्ता टीम का बहुत ऊपर नजर आ रहा है। ओ बढ़िया गेंद, फिर बीट किया, तेज किया था परिवर्तन के तौर पे। करण पाटिल की भी एक खासियत है, भाई का इशारा अंपायर का, रमीज रईस और फारूक बर्डी ऑन फील्ड अंपायर, ये बीच बीच में तेज गेंद का अच्छा मिश्रण करते हैं।
थैंक यू कमेंट्री बॉक्स। आइए अब हमारे बीच में आगमन होता हुआ तशरीफ लाते हुए रोलेक्स मेडिकेयर के फहाद दलवी साहब। आइए फहाद भाई, आपसे गुजारिश है कि आपको हमारे वीआईपी डाइस पे आना है।
ज्यादा घूमी अंपायर रमीज रईस ने वाइड घोषित किया। एक रन और आता हुआ स्कोर में तीस रन। रोलेक्स मेडिकेयर के अल्ताफ बाली के बहुत ही करीबी दोस्त फहाद दलवी हमसे जुड़ चुके हैं। तहे दिल से हम आपका इस्तकबाल करते हैं बीसी फोर और पायनियर की तरफ से। तेज गेंद, स्ट्रोक को चेक किया, फिर फरदीन नीचे, एक और विकेट। दैट्स द पुअर शॉट, बहुत खराब शॉट खेला वहां पे बैट्समैन अमोल ठाकुर ने।
आणि आता आठवा फलंदाज इथे बाद होऊन फॅलोमध्ये परतताना आपण पाहतोय या पाच षटकाची समाप्ती. धावसंख्या अडतीस, आठ फलंदाज बाद झालेले आहेत.
तो आइए अब हमारे वीआईपी डाइस पे आगमन हो चुका हुआ है जागृत मराठा रानाल के प्रदीप पाटिल जी का, जो उनकी टीम भी अभी से कुछ ही देर में खेलने जा रही है। आइए ये देखिए दिखाया जा रहा है प्रदीप पाटिल जी जो जागृत मराठा रानाल के ऑनर है।
तीस ओव्हर आठ अशी स्थिती सध्या आपण पाहतोय फलंदाजी करणाऱ्या धर्मराजा स्पोर्ट्स ताडाले या संघाची. आणि नवीन बॅटर आता मात्र मैदानामध्ये येतोय कृतिराज. शेवटचे षटक करम कदंबा मॅन फ्रॉम चिंबीपाडा याच्या हातामध्ये सुपूर्द केला गेलेले आहे. शिवा स्पोर्ट्स संघाकडून सर्वच गोलंदाजांनी चांगली गोलंदाजी केलेली आहे. मग योगेश भोईर असो, फाईक अन्सारी असो की मात्र करण पाटील असो, सर्वच गोलंदाजांनी चांगली गोलंदाजी करताना चांगली कामगिरी केलेली आहे. आज शेवटचे षटक दूरवरच्या डोकं करून भिनार विलेज इन करून इथे वीस सेपमध्ये खेळण्याचा प्रयत्न. चेंडू जोपर्यंत फील करून फेक्या केला जाईल वाईडिश लॉंग ऑन रिजनमधून तो मात्र दोन धाव फलंदाज पूर्ण करतायत. चांगली गोलंदाजी केलेली आहे. आपण जर बघितलं तर जास्तीत जास्त चेंडू विकेट टू विकेट हाताळले गेले आहेत. ब्लॉक हॉलमध्येही काही चेंडू पाहायला मिळाले आहेत. फलंदाजांना रूम दिलेली नाही आणि जेव्हा तुम्ही फलंदाजांना रूम देत नाही तो तेव्हा मात्र फलंदाज धूम वाजवू शकत नाही आणि इथेच ते चित्र पाहायला मिळालेलं आहे. इथे मात्र फोर्स केलेल्या चेंडूला मिस टायमिंग आहे, झेल अवघड आहे. तीन तीन क्षेत्ररक्षकांच्या मध्ये चेंडू पडतोय आणि तोपर्यंत दोन धाव घेण्याची संधी मिळते फलंदाजांना. मोठ्या फटक्यांचा प्रयत्न केला जातोय मात्र त्यांना यश येत नाही हे आपण पाहू शकता. इथे मोठा फटका खेळण्याचा प्रयत्न अगदी आउटस्टॉप ऑफस्टंप चेंडू होता आणि तो खेचून मारण्याचा प्रयत्न होता फलंदाजाचा. स्क्वेअर ऑफ द विकेट चेंडू जातोय, या क्षेत्ररक्षक दुरून चेंडूवरपर्यंत येतोय. चांगले क्षेत्ररक्षण पाहायला मिळतंय मात्र पुन्हा एकदा दोन धाव घेण्यापासून रोखू शकले नाही फलंदाजांना. शेवटच्या षटकामध्ये दोन दोन धावांनी धावफलक घालता ठेवलेलं आहे धर्मराजा स्पोर्ट्स ताडाले संघाच्या फलंदाजाने. शेवटचे षटक प्रगतीपथावर आपण पाहतोय. इनफ टोटल मात्र धावफलकावर पाहायला मिळत नाही. त्याचं कारण गोलंदाजी करणाऱ्या संघाने टिचून गोलंदाजी केलेली आहे. स्विंग अँड मिस, चांगला चेंडू पूर्णपणे संघर्ष करताना या इनिंगमध्ये फलंदाज पाहायला मिळाले आहेत. हा वाईड यॉर्कर चेंडू हाताळला होता. पुन्हा एकदा सुरेख चेंडू करण कदमच्या विरुद्ध कदम हलताना दिसत नाही फलंदाज. हे आपण पाहू शकता. जागेवर खेळण्याचा प्रयत्न, पद्धतीने त्याचा वापर नाही, फुटवर्कचा कुठल्या प्रकारे वापर केला जात नाही. ज्या मोबाईल में नेटवर्क जरूर आहे व क्रिकेट में फुटवर्क जरूर आहे आणि इथे मात्र अजिबातच फुटवर्क फलंदाज मुकेश मध्येचं पाहायला मिळत नाही. जागून खेळण्याचा प्रयत्न, बॅक टू बॅक दोन चेंडू निर्धाव, धावसंख्या स्थिर आहे, धावफलकावर छत्तीस धावा. शेवटचं षटक आणि शेवटच्या षटकामधले शेवटचा चेंडू.
इथे मात्र बॅटची इनर रेस घेऊन चेंडू फाईन लेग रिझर्वमध्ये ट्रॅव्हल होतोय. एक धाव तर निर्धारित सहा षटकांचा खेळ समाप्त. सहा षटकामध्ये धर्मराजा प्रतिष्ठान स्पोर्ट्स ताडाली संघाने आपल्या स्कोरबोर्डवर धावा जोडलेल्या आहेत त्या थर्टी सेवन, सदोतीस आणि अडतीस धावांचं लक्ष ठेवलेलं आहे शिवा स्पोर्ट्स या संघासमोर. तर मी घेऊन जातोय कॉम बॉक्समधून सरळ आमच्या टॉस बॉक्समध्ये. हो टू सिद्दीक बापे सर.
धन्यवाद शुभा धुमाल। इस वक्त हम खड़े हैं दयानंद चोरगे साहब टॉस बॉक्स में। मेरे दाईं ओर one of the great player Ketan Patil हैं जागृत मराठा के, ऑल द बेस्ट। और संदेश केने, what a player is, बर्फानी बाबा के। आइए इस टॉस के लिए मैं आवाज़ दूंगा हमारे बहुत ही चर्चित चेहरा प्रदीप पाटिल उर्फ पप्पू सेठ को कि आपको ज्वाइंट होना है टॉस बॉक्स में।
वेलकम सर, और मैं रिक्वेस्ट करूंगी पाटिल सर के लिए प्लीज जोरदार तालियां बजाई जाएं।
जागृत मराठा के वो ओनर भी हैं और बर्फानी बाबा के ओनर है दिनेश चौधरी और रोहित चौधरी। वेलकम।
तो एक बहुत अच्छी चीज़, शायद अगर आप भूल गए होंगे तो मैं एक बार फिर से रिमाइंड कराना चाहती हूँ, जो हमारी टीम यहाँ पर खड़ी हुई है, टीम बर्फानी बाबा, इनकी एक स्पेशल बात है। हमारा जो सीजन थ्री था उसकी ये टीम विनर थी। टीम बर्फानी बाबा इस सीजन, सीजन थ्री की विनर थी और यहाँ पर फिर से आई है सीजन फोर में। तो चलिए शुरू करते हैं हम।
नारायण पाटिल साहब, आपका भी हार्दिक स्वागत है टॉस बॉक्स में। देखिए सिक्का इसलिए बताता हूँ, जो भी है इस सिक्के में, एक तरफ गोल्डन में लिखा गया है बीपीएल सीजन फोर, जिसकी धूम मची हुई है। आपने बीपीएल नहीं खेला तो भिवंडी में कुछ नहीं खेला। और एक तरफ बीसी फोर, ये जब से आया भिवंडी का क्रिकेट सुपर से ऊपर हुआ। ये सिक्का मैं प्रदीप सेठ के हाथ में दे रहा हूँ। आ, कॉल किसका रहेगा?
नहीं, बीपीएल।
बीपीएल कहना है। सिक्का उछलता हुआ, देखना है क्या आया है। बीपीएल, यस।
टीम जागृत मराठा डिसाइड करिए आप BATTING करना चाहते हैं या फिर बॉलिंग।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए।
सो टीम जागृत मराठा डिसाइड करिए आप BATTING करना चाहते हैं या फिर बॉलिंग करना चाहते हैं।
फील्डिंग करेंगे।
फील्डिंग करेंगे, ओके। सो ऑटोमेटिकली BATTING सबसे पहले आप जाएंगे।
कुछ नहीं, अभी BATTING करना ही पड़ेगा और अच्छा खेल के जीतने का प्रयास करेंगे।
कोई स्ट्रैटेजी बना करके आए इस सीजन के लिए आप?
हाँ जरूर बने, पिछली साल टीम विनर थी, इस साल भी विनर रहने का सब, सपना लेके आ रहे हैं और अच्छे खेलेंगे और जीतने का प्रयास करेंगे।
ओके, और एक सवाल आपसे सर, इनकी स्ट्रैटेजी तोड़ने के लिए कोई स्ट्रैटेजी है आपके पास?
अच्छे खेलेंगे, बॉलर को बोलेंगे अच्छी बॉलिंग डालो।
और
केतन, मेरा अलग सवाल है, बीपीएल सीजन 4 का ये जो चार्म है, ये जो ग्लैमर है और डीडी स्पोर्ट्स ग्राउंड भिनार में खेला जा रहा है और फर्स्ट टाइम डे एंड नाइट, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। और अल्ताफ अली भाई का हम शुक्रगुजार हूँ कि इतनी बड़ी टूर्नामेंट डे नाइट हो रही है।
ऑल इंडिया आइकॉन कौन है आपका?
सुहास पवार,
क्या बात है, सुहास पवार, क्या अपेक्षा है?
बहुत अपेक्षा है।
संदेश, ये बताइए कि अगर आप टॉस जीते तो क्या करते?
BATTING ही करते हैं और BATTING आ गई हमको।
और बल्लेबाजी मिली है। देखिए, डिफेंडिंग चैंपियन के लिए एक थोड़ा बहुत प्रेशर रहता है अपने नाम को कायम रखने का, कहाँ तक जाना चाहेंगे?
छः ओवर का मैच है, 70 के ऊपर देखना चाहेंगे क्योंकि हमारी गेंदबाजी अच्छी है, खास करके मनोज घाटाले और प्रीतम बाड़े, उनकी ओर से अच्छी गेंदबाजी होगी और जितने प्रयास करेंगे।
क्या बात है, प्रीतम बारी अटी टटीचा सामना होईल।
हो नक्कीच।
तो the news from the Dayanand Chorge साहब, toss box, Jagrut Maratha won the toss, elected bowl first. Back to the commentary box, Ajay Kharat is there.
Thank you so much Siddique Babe and Sneha Shah. चलते हैं खेल की तरफ। दूसरा मुकाबला बीपीएल सीजन 4 आपके सामने। ये टूर्नामेंट आपके लिए लेकर आए हैं बीसी फोर एंड अल्ताफ बाली। शिवा स्पोर्ट्स और धर्मराजा ताडाली के बीच में ये मुकाबला है और बल्लेबाजी में कहीं ना कहीं निराश किया है धर्मराजा ताडाली टीम ने। केवल 37 रन बनाए हैं 6 ओवर्स में और 38 रनों की चुनौती है। खिलाड़ियों से रिक्वेस्ट है कि थोड़ा स्पीड अप करना है खेल को। सात बजकर तेईस मिनट हो रहे हैं और पहली गेंद डिलीवर की जाएगी इस पारी की। सलामी बल्लेबाज Fardeen Kazi all India icon player है और उनके साथ उमर खान। छोटा सा टारगेट है शिवा स्पोर्ट्स के सामने। राहुल गुप्ता फेम टीम जिन्होंने गेंदबाजी लाजवाब की है, टॉस जीता उनके कैप्टन ने और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया। योगेश भोईर ने पहले ही 3 गेंदों पर 3 विकेटें झटकी थी, हैट्रिक चटकाई थी और वहां से फिर बल्लेबाज उभर ही नहीं पाए उस पारी में। लेकिन छोटे टोटल पर भी फाइट बैक किया जा सकता है। पहला ओवर लेकर icon player Rakesh Prabhu, BPL season 2 में कमाल किया था उन्होंने सेमीफाइनल मैच में। पहली गेंद आइकॉन बनाम आइकॉन और पहली गेंद पर इंप्रोवाइज तरीके से गेंद को उड़ाया है। Backward of the square on side में गेंद सीमा रेखा के बाहर, 4 रनों का इशारा।
कमाल का शॉट, कमाल का शॉट, इसीलिए तो जाने जाते हैं हर रात हो या दिन, फरदीन इम्प्रोवाइज तरीके से खेला गेंद को वैकेंट एरिया में, 4 रन।
सिद्दीक जी, आपको याद होगा कि जब राकेश प्रभु ने चार गेंदों पर चार विकेटें ली थी तो उस मैच में थर्टी नाइन का टारगेट था, फोर्टी टू का टारगेट था। स्विच हिट करना चाहते थे, इस दफा अपील हो रही है कैच के लिए, जोरदार अपील हो रही है, सारे खिलाड़ी अब अपील कर रहे हैं, लेकिन अंपायर की सहमति मिली नहीं है।
क्या नोकझोंक चल रही है। All India icon versus all India icon. Rakesh Prabhu ने भी बता दिया है हम किसी से कम नहीं।
नोकझोंक तो देखने को मिलेगी ही, क्योंकि राकेश प्रभु भी कोई आम खिलाड़ी नहीं है, बहुत ही बेहतरीन महान ऑलराउंडर है। जहाँ तक TENNIS CRICKET का सवाल है, कई बड़ी-बड़ी प्रतियोगिताओं में खेलते हैं और अपने जलवे कई बार दिखा चुके हैं। आज बल्ले से कुछ योगदान नहीं दे पाए, इसलिए अब जिम्मेदारी उनके कंधों पर ज़्यादा बढ़ गई है गेंदबाजी करते हुए, और अच्छी शुरुआत की आवश्यकता है। शुरुआती विकेट्स चटकाने होंगे तब जाकर ये मैच बन सकता है, नहीं तो छः ओवर्स में अड़तीस रन कोई ज़्यादा टारगेट नहीं है और सामने वाली टीम में बल्लेबाज भी उतने ही खतरनाक है। छोटी गेंद इस बार आड़े बैट से सामने प्रहार किया, गेंद को उड़ाया लॉन्ग ऑन के ऊपर से, शानदार छक्का,
The class of Fardeen Kazi, the class of Fardeen Kazi not easy. You can see there, waited for comes to him, then goes his back foot and hammered that ball over the long on. Glorious shot from Fardeen Kazi.
सीधे दर्शक दीर्घा में भेज दिया गेंद को। कमाल का स्ट्रोक, उछाल लेती हुई गेंद थी, उस पर करारा प्रहार। इस बार बढ़िया लेंथ, यॉर्कर लेंथ पर रखी हुई गेंद, हल्के हाथों से उसको टर्न किया है ऑन साइड में। अच्छे तरीके से खेला उस यॉर्कर को, सिंगल लेते हुए फरदीन काजी अच्छी शुरुआत देते हुए अपनी टीम को। रन संख्या ग्यारह बिना किसी नुकसान के।
I think Ajay, uh, good comeback from, uh, Prabhu, right on the block hold, but equally played by Fardeen Kazi.
अच्छा कमबैक तो तभी कहा जा सकता है मेरे ख्याल से कि जब वो विकेटें चटकाएंगे, क्योंकि विकेट लिए बिना इस मैच को जीतना लगभग असंभव सा लग रहा है और सारे के सारे शायद विकेट्स निकालने होंगे।
वो भी गुच्छों में।
जी हाँ, इस बार अपर कट करना चाहते थे, ठीक तरह से बल्ले पर ले नहीं पाए थे उमर खान, लेकिन सिंगल लेने में कामयाब। सिंगल से उनका खाता खुलता हुआ, टीम का स्कोर बारह रन बिना किसी नुकसान के। शिवा स्पोर्ट्स टीम अड़तीस रनों का पीछा करती हुई, बल्ले के थोड़े अंदर लगी थी, इनफील्ड के शायद वो ऊपर से जाना चाहते थे, बैकवर्ड पॉइंट या फिर शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर से गेंद को निकालना चाहते थे। करिश्माई गेंदबाजी की आवश्यकता है इस मैच को जीतने के लिए धर्मराजा ताडाली टीम को। लो फुल टॉस, हवा में गेंद, फील्डर गेंद के नीचे और आउट। फरदीन काजी का काम तमाम। अच्छा कैच लपका वहां पर नंदन पाटिल ने।
फिर से इम्प्रोवाइज तरीके से खेलने की कोशिश, लेफ्ट स्वीप किया था, नंदन पाटिल को पाया सर्कल में और आउट हो गए फरदीन काजी। ये उनका सिग्नेचर स्ट्रोक है, उसी पर वो आउट हुए।
बैकवर्ड स्क्वायर लेग पर नंदन पाटिल मौजूद थे, उनके पीछे से निकालना चाहते थे शॉर्ट फाइन लेग और बैकवर्ड स्क्वायर लेग के बीच में से, लेकिन ठीक तरह से टाइम ही नहीं कर पाए और प्लेस भी नहीं कर पाए अपने शॉट को। पूरी तरह से मिस टाइम स्ट्रोक था, एक आसान सा कैच वहां पर नंदन पाटिल के लिए। 12 पर गिरा है पहला विकेट शिवा स्पोर्ट्स का, फरदीन काजी के खाते में 11 रन। हालांकि क्रिकेट का खेल है, 38 रन 6 ओवर्स में इसको बनाने के लिए भी कई बार मेहनत करनी पड़ती है बल्लेबाजों को। शुरुआत तो अच्छी रही है, पहले ओवर में 12 रन, लेकिन अब विकेट गिरा है। तो यहाँ से क्या वापसी कर सकते हैं गेंदबाज, ये देखने वाली बात है। पहले ओवर का खेल समाप्त हो चुका है, 12 पर 1। नए बल्लेबाज ऑलराउंडर योगेश भोईर, कमाल की शुरुआत की इस मैच में योगेश ने।
बॉलिंग
मैच की पहली 3 गेंदों पर 3 सफलताएं, हैट्रिक ली।
और अगर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में हम जाते हैं तो ये रिकॉर्ड पहले ओवर में ओडीआई में चमिंडा वास के नाम है और टेस्ट क्रिकेट में इरफान पठान के नाम पाकिस्तान के सामने।
जहां इरफान पठान ने जब वो हैट्रिक ली थी उस मैच में, हालांकि वो मुकाबला भारतीय टीम जीत नहीं पाई थी।
Thank you commentary box. हमारे बीच में एक और हमारे स्पेशल गेस्ट आ चुके हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगी थोड़ी तालियां बजा करके हमारे स्पेशल गेस्ट का स्वागत किया जाए। बर्फानी बाबा टेमघर से दिनेश चौधरी जी हमारे बीच आ चुके हैं। वेलकम सर, आपका स्वागत है भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन 4 में।
थोड़ा समय जो है वो अधिक खर्च किया जा रहा है इस मैच में। यह हैट्रिक और क्या गेंदबाजी हुई थी, एक भी गेंद उनके आगे नहीं थी जिस गेंदों पर उन्होंने विकेटें चटकाई थी। PRINCE MOVIES का ये शानदार टेलीकास्ट, बैक ऑफ लेंथ गेंदबाजी ज़्यादा देखने को मिली थी और हल्की सी मूवमेंट भी उनके गेंदों में देखने को मिल रही थी। नंदन पाटिल उनके दूसरे शिकार थे, उसके बाद भाविक बचा के पुल करने के प्रयास में आउट हुए थे।
ये हार्ड लेंथ गेंद थी जिस पे भाविक बजा के आउट हुए थे। कर लो दुनिया मुट्ठी में, PRINCE MOVIES क्या टेलीकास्ट है। Ravi Gulvi and Prathamesh Patil and company.
नेवर लेकर वैभव माली तैयार होते हुए बायत के गेंदबाज आक्रमण पर। बेहतरीन स्ट्रोक इस बार पॉइंट की दिशा में अच्छा स्टॉप वहां पर अमोल पाटिल द्वारा। बैकफुट पर जाकर कट किया था उमर खान ने, अच्छा स्ट्रोक जरूर था लेकिन उतनी ही बढ़िया फील्डिंग।
कमाल का क्रिकेट हो रहा है, जितना दिलकश स्ट्रोक था उससे बढ़कर फील्डिंग भी, जगह दी थी थोड़ी सी, बहुत ही करारा स्क्वायर कट था, थोड़ा लॉफ्टेड था, अपिश था, लेकिन बढ़िया फील्डिंग।
आउटफील्ड बहुत ही तेज है, एक बार गे-, गेंद जो है वो गैप में निकल जाती है तो फिर रुकती नहीं है, खासतौर पर पावर प्ले के दौरान।
वैभव माली सामने की ओर से आते हुए इस मर्तबा खराब शॉट, बल्ले के मुंह को जल्दी बंद किया, खेलना चाहते थे कवर्स में, मेरा ख्याल है अतिरिक्त उछाल था, यही कारण था कि गेंद बॉलर की जानिब गई।
बल्ले की थोड़ी अंदर लगी थी, जहां खेलना चाहते थे वहां खेल नहीं पाए। फॉलो थ्रू में अच्छा क्षेत्ररक्षण वैभव माली द्वारा।
वैभव माली इस मर्तबा हुक कर दिया है, पीछे खिलाड़ी है और गेंद उनके सर के ऊपर से दूर गगन की छाव में छह रन, तारा मंडल में गेंद चली गई है।
हालांकि फील्डर को एक क्षण के लिए लगा कि उनका मौका बन रहा है, क्योंकि काफी ऊपर खेल बैठे थे, ऑफ स्टंप के काफी बाहर की गेंद उसको हुक किया और देखिए काफी देर गेंद हवा में रही थी, तारामंडल में वाकई में भेज दिया था। फील्डर को लगा कि मौका बनेगा, लेकिन नहीं, अंतिम क्षणों में पता चला कि गेंद उनके पहुंच से काफी बाहर है। बेहतरीन छक्का,
फलक बोस शॉट, बिल्कुल आसमान को बोसा देकर गेंद जमीन पे आई है। इस सिक्सर से अब स्कोर आगे बढ़ता हुआ पहुंचा है 19 रन शिवास स्पोर्ट्स का। अगला मैच जहां पे टॉस को जीता है जागृत मराठा रानाल ने और बर्फानी बाबा को बल्लेबाजी की दावत दी है। पिछले बीपीएल की चैंपियन टीम दिनेश चौधरी साहब अभी अभी हमारे बीच जुड़ चुके हैं, हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। बीपीएल का चाम सर चढ़ के बोल रहा है पहले ही दिन। वैभव सामने की ओर से आते हुए दूसरा मैंडेटरी पावर प्ले चल रहा है। इस मरतबा helicopter drive wide of deep mid on, हालांकि मिसफील्ड बैकअप अच्छा था, दो रन पूरे।
एक ही एक्शन में उठाकर थ्रो किया था वहां पर लॉन्ग ऑन की जानिब PAVAN KENE ने। अच्छा क्षेत्ररक्षण उनका रहा था, लेकिन मिड ऑन के खिलाड़ी उसको रोक नहीं पाए थे, रोका जा सकता था मेरे ख्याल से। दो रनों से स्कोर आगे बढ़ता हुआ 21 रन और केवल अब 17 रनों की आवश्यकता है शिवास स्पोर्ट्स को ये मैच जीतने के लिए।
ग्रुप ए के मैचेस आज खेले जा रहे हैं। इस मरतबा दूर से बल्ला चला दिया था, अंपायर ने वाइड घोषित किया। 22 पे पहुंचा स्कोर, लक्ष्य है केवल 38 रनों का।
लीग फॉर्मेट में टूर्नामेंट खेला जा रहा है। ऐसे में पहले मैच में कुछ टीमों के साथ ये होता है कि विनिंग कॉम्बिनेशन वो ढूंढ नहीं पाते हैं, विनिंग फार्मूला उनको मिलता नहीं है।
इस मरतबा अपील होती हुई डायरेक्ट थ्रो लगाया और बैट्समैन आउट। कमाल का थ्रो पहुंचा था, जहां एलबीडब्ल्यू से बच गए वहां रन आउट हो गए।
जी हाँ, लेग बिफोर के लिए अपील जरूर हुई थी, उसको ठुकरा दिया था अंपायर ने, लेकिन राकेश प्रभु का प्रेजेंस ऑफ माइंड तुरंत गेंद को फील्ड किया और सटीक थ्रो उनका स्टंप्स पर पिक्चर में भी नजर नहीं आ रहे। वहां पर योगेश भोईर रन आउट होकर पेविलियन में लौटते हुए, और मेरे ख्याल से आवश्यकता नहीं थी इतना जोखिम लेने की, क्योंकि समीकरण काफ़ी आसान है और क्रीज पर टिके रहा जा सकता था वहां पर, आसानी से मैच को वो समाप्त भी कर सकते थे।
अगले मैच में दो ऑल इंडिया आइकॉन आप देखेंगे, सुहास पवार कल्याण के वो खिलाड़ी जिन्होंने हर जगह जाकर अपना लोहा मनवाया है, और दूसरे तरफ बारी आने वाली है प्रीतम बारी की।
और बीपीएल के इतिहास में हम दोनों भी खिलाड़ियों का जलवा देख चुके हैं। प्रीतम बारी एक सफल खिलाड़ी रहे हैं बीपीएल के इतिहास में। इस समय स्कोर 22 रन दो विकेटों के नुकसान पर, 8 रन बनाकर आउट हुए हैं योगेश भोईर। दो पर BATTING करते हुए उमर खान और अब नए बल्लेबाज करण कदम नंबर 4 पर खेलने के लिए पहुंचे हैं क्रीज पर। महज 16 रनों की आवश्यकता है मैच को जीतने के लिए। अभी भी हम देखें तो कुल मिलाकर 25 गेंदों का खेल शेष है। मैच पूरी तरह से झुका हुआ है शिवा स्पोर्ट्स के पक्ष में।
वैभव माली, हालांकि विकेट उनके खाते में नहीं गया है, लेकिन दबाव बढ़ा दिया था वहां पर। उमर खान को बढ़िया गेंद, क्या विकेट कीपिंग कर रहे हैं राकेश प्रभु। पहले फरदीन काजी की विकेट कीपिंग, अब राकेश प्रभु की विकेट कीपिंग।
और ज़्यादातर हम देखते हैं कि जो ऑल इंडिया आइकॉन प्लेयर्स आते हैं वो स्टंप्स के पीछे अच्छा कार्य करते हैं। पर
अजय, उसका एक कारण भी रहता है कि विकेट कीपर ही वो खिलाड़ी है जो बहुत अच्छे से एनालाइज कर सकता है फील्डिंग को, बॉलिंग को। एम एस धोनी जब विकेट कीपर बने तो भारतीय टीम ऊपर से गई। दो ओवर के लिए 12 मिनट का समय लिया गया है, इस बात का ध्यान रहे, 12 मिनट का आपने समय लिया है।
कोशिश यहाँ से भी की जा सकती है मैच में वापसी करने की धर्मराजा ताडाली टीम द्वारा। वैभव माली के ओवर की आखिरी गेंद बहुत बढ़िया थी, टप्पा पड़ने के बाद काफ़ी तेज़ गति से बाहर कटी थी। हालांकि कुल मिलाकर 10 रन खर्च किए उन्होंने अपने ओवर में और टारगेट को देखते हुए महंगा ओवर ही कहा जा सकता है। यहाँ पर काफ़ी किफ़ायती गेंदबाजी करने की आवश्यकता है, विकेटें लगातार चटकाने की ज़रूरत है धर्मराजा ताडाली टीम को। गेंदबाजी में परिवर्तन किया जा रहा है, Pavan KENE आक्रमण पर आते हुए, बहुत ही फेमस खिलाड़ी है TENNIS CRICKET में Pavan KENE. एक और बायात के गेंदबाज, पहला ओवर किया था राकेश प्रभु ने, 12 रन खर्च किए थे, एक सफलता उनके खाते में जरूर रही, लेकिन उनको थोड़ा सा रोक कर रखा गया है और पवन को आक्रमण पर अब लाया गया है। उनके सामने बल्लेबाज करण कदम, करण कदम और उमर खान की जोड़ी इस समय क्रीज पर।
करण ने अभी तक कोई गेंद खेली नहीं है, पहली बार सामना करेंगे इस मैच में। गेंदबाजी काफ़ी अच्छी रही। करण कदम, फरदीन, सॉरी फाइक अंसारी और योगेश भोईर की 3 विकेटें चटकाई। योगेश भोईर ने हैट्रिक ली। 3 विकेट्स कप्तान फाइक अंसारी के खाते में भी रहे और करण पाटिल ने भी बढ़िया गेंदबाजी की थी, 9 रन देकर 2 विकेट्स। पवन की पहली गेंद left arm over the wicket, fuller length drive कर दिया है ऑन साइड में, गेंद मिड ऑन की जानिब जा रही है, लॉन्ग ऑन से फील्डर आते हुए अच्छा क्षेत्र रक्षण, लेकिन तब तक एक रन लेने का मौका। और करण कदम ज़्यादा निराश नहीं रहने वाले हैं क्योंकि उनको पता है कि सिंगल डबल से भी आसानी से ये टारगेट हासिल किया जा सकता है। गेंदें अधिक है, रन्स कम बनाने हैं, less than run ball equation है। ऐसे में दबाव जो है वो पूरी तरह से फील्डिंग करने वाली टीम पर है। और हालांकि गेंदबाज भी ये सोच सकते हैं कि अब बल्लेबाजों के पक्ष में यदि ये समीकरण झुका हुआ है तो उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन ज़रूर पाने के लिए बहुत कुछ है। और पवन केने आसानी से हार मानने वाले खिलाड़ी नहीं है। एंगल चेंज करते हुए दाहिने हाथ के बैट्समैन के लिए अब राउंड द विकेट जाते हुए इस बार स्विंग कर दिया ऑन साइड में, जबरदस्त स्ट्रोक, झन्नाटेदार शॉट उमर खान के बैट से, 6 रन। मैच को अब जल्द से जल्द समाप्त करने की तैयारी उमर खान की। स्लॉट में गेंद अक्रॉस द लाइन खेला, लेकिन बल्ले के बीचों बीच लेकर खेला डीप मिड विकेट के ऊपर से, खूबसूरत छक्का उमर खान के बल्ले से। इन 6 रनों से स्कोर उछलता हुआ 29 रन 2 विकेटों के नुकसान पर जीत के बिल्कुल दहलीज पर पहुंच चुकी है इस मुकाबले में Shiva sports. Rahul Gupta fame team उनके विरुद्ध टीम खेल रही है धर्मराजा ताडाली, साईनाथ पवार एंड नीलेश चौधरी फेम टीम। इस बार कटर का इस्तेमाल, थोड़ी पीछे रखी हुई गेंद थी, दिशा दिखाई है, सेंसिबल बल्लेबाजी, 2 के लिए पलटना चाहते हैं, यहाँ पर खतरनाक साबित हो सकता है। विकेट कीपर ने बेल तो निकाली है, लेकिन बल्लेबाज तब तक अपनी क्रीज में सुरक्षित पहुंचते हुए बढ़िया दौड़ विकेटों के बीच में 2 रन आखिरकार पूरे होते हुए। डेंजर एंड पर जाना था वहां पर उमर खान को, ये भी अच्छा शॉट था, गेंद को आने दिया था उन्होंने और अंतिम क्षणों में बैट का फेस खोला। अच्छी BATTING करते हुए उमर खान। इस बार छोटी गेंद घुमा दिया है गेंद को डीप स्क्वायर लेग के ऊपर से, आउट ऑफ द पार्क, 6 रन। अब केवल 2 रन दूर, एक ही रन मेरे ख्याल से चाहिए, जहां एक ही रन चाहिए। स्कोर्स लेवल हो चुके हैं दोनों भी टीमों के। बिल्कुल एक तरफा मैच, पहला मैच भी एक तरफा रहा था, लेकिन उस मैच की कहानी काफी अलग थी। पहले BATTING करने वाली टीम ने अर्थात राइजिंग स्टार भिवंडी टीम ने 96 रन बनाए थे, रनों का पहाड़ उस मैच में देखने को मिला था, लेकिन ये लो स्कोरिंग मैच रहा। फिर से हवाई फायर किया है, स्लॉग स्वीप, टाइमिंग ज्यादा खास नहीं है, लेकिन फिर भी गेंद मैदान के बाहर, एक और सिक्सर और इसके साथ ये मुकाबला जीत लिया है शिवा स्पोर्ट्स ने। 38 रनों की चुनौती थी और तीसरे ओवर में ही टारगेट हासिल किया। पवन केने की अच्छी खबर ली उमर खान ने।
और कुल मिलाकर 8 विकेटों से ये भव्य जीत हासिल की है शिवा स्पोर्ट्स ने। धर्मराजा ताडाली टीम को दी है मात।
अजय बताइए कि मैन ऑफ द मैच कौन है? Congratulation Rahul Gupta and Shivas eleven, hard luck Dharmaraja sport, hard luck Nilesh Chaudhary and Sainath Pawar.
ये मैच समरी है आपके स्क्रीन पर। 8 विकेटों से शिवा स्पोर्ट्स की फतेह इस दूसरे मैच में बीपीएल सीजन 4 में धर्मराजा स्पोर्ट्स के विरुद्ध। और इस मैच के मैन ऑफ द मैच खिलाड़ी है जिन्होंने जीत की सही मायनों में नींव रखी। मैच की पहली 3 गेंदों पर 3 खिलाड़ियों को आउट किया, यानी कि हैट्रिक ली, वो खिलाड़ी है योगेश भोईर और बल्ले के साथ भी योगदान दिया, 8 रन बनाए।
जल्दी मत करो, जल्दी मत करो, आराम। कोऑर्डिनेशन टाइम
2 ओवर में 8 रन देकर 3 wickets. Yogesh Bhoir is the man of the match.
Thank you so much Ajay Garat. इस वक्त हम खड़े हैं प्रेजेंटेशन बॉक्स में, पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन सेरेमनी की ओर बढ़ रहे हैं और मैन ऑफ द मैच खिलाड़ी हैं पिछले साल इस सीज़न में, यानी पिछले सीज़न में बाली ट्रॉफी के man of the series Yogesh Bhoir, hat-trick भी किया बीपीएल में। आइए इस प्रेजेंटेशन पार्टी के लिए हम हमारे मेहमानों को वेलकम कहेंगे प्रेजेंटेशन बॉक्स में। और प्रदीप पाटिल, पप्पू सेठ, सिद्धार्थ पाटिल, नारायण पाटिल और तुषार चौधरी, इन चारों से रिक्वेस्ट है कि आपको जुड़ जाना है हमारे प्रेजेंटेशन पार्टी से।
तो यहाँ पर हमारे चारों के चारों चीफ गेस्ट आ चुके हैं। Welcome sir, welcome sir, welcome sir, welcome sir. तो हमारे चारों के चारों चीफ गेस्ट आ चुके हैं। हमारे जो मैन ऑफ द मैच हैं उनको यहाँ पर सर्टिफाई करने के लिए, उनको फेलिसिटेट करने के लिए। सर, आपको गेस हो गया था कि मैन ऑफ द मैच कौन होने वाला है? गेस कर लिया था आपने?
यस
गेस कर लिया था आपने मैच देखते देखते? क्योंकि जो हमारे मैन ऑफ द मैच हैं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग परफॉर्मेंस करी है उन्होंने।
योगेश,
हमारा जो सीज़न है, हमारे सीज़न का जो पहला हैट्रिक है उन्होंने लिया है और इसके अलावा उन्होंने जो ऑपोजिट टीम है उसको रन्स बनाने का मौका ही नहीं दिया। बड़ी ही आसानी से, आई थिंक बड़ी ही आसानी से पूरा का पूरा गेम इन्होंने वन साइडेड कर दिया, अपनी टीम के हिस्से में ले आई ये। So man of the match बनना डिजर्व करते हैं।
यस, सिद्धार्थ पाटिल से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि करसन फ्लोरे राजा मानुस स्पॉन्सर ये गिफ्ट हैम्पर आपको देना है।
नारायण पाटिल साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि सुमित पाटिल कार्य सम्राट नगर सेवक केंद्रीय मंत्री कपिल पाटिल साहब के घराने से 1000 का चेक। अब तुषार चौधरी साहब से कहूंगा, तुषार चौधरी 1000 कैश दीजिए। सुमित पाटिल स्पॉन्सर। आखिर में प्रदीप पाटिल उर्फ पप्पू सेठ आपको ये खूबसूरत ट्रॉफी दे रहे हैं, बीसी फोर और pioneer sponsor. Thank you so much, तमाम मेहमानों का बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। First of all many many congratulation.
So आपसे एक सवाल था मेरा, आपने ना इसे वन साइडेड गेम कैसे बना दिया? ये स्ट्रैटेजी जरा हमें बताइए प्लीज।
स्ट्रैटेजी कुछ नहीं, गेंद अच्छा डालना था, विकेट अच्छा था, घूम रहा था गेंद, वही चल रहा था, जो अच्छा डालेगा तो विकेट मिलेगा, वही किया।
और ये इस जीत का क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
मेरे टीम को और मेरे गांव वालों को। हमारे इधर आज रामनवमी की, राम की पालकी है, उधर से मेरे को इधर आने के लिए टाइम दिया, उसके लिए उनका धन्यवाद।
अरे वाह, मतलब इतना दूर से आप ट्रैवल करके आए हैं। और ये, ये जो लीग हम लोग खेल रहे हैं, ये जो सीज़न हम लोग खेल रहे हैं, सीज़न के बारे में प्लीज़ कुछ बताइए।
बाली भाई का हर साल का ऑर्गेनाइज बहुत अच्छा रहता है, इस साल भी अच्छा है। इधर खेलने के लिए हमको चांस दिया, इसके लिए थैंक्स।
योगेश, मेरा एक ही सवाल है, अब तक 3 बीपीएल डे में हुए, ये डे नाइट है और जिस तरह की आपने गेंदबाजी भी की तो डे नाइट, अ, सोने पे सुहागा रहता है, तो डे नाइट बीपीएल रखा है, इसके लिए आप बीसी फोर और अल्ताफ बाली, अ, को क्या कहना चाहेंगे? क्या अगले तमाम बीपीएल इसी तरह होते रहे?
जरूर इसी तरह होना चाहिए। और बाली साहब को, बाली साहब का तो एक ही है, हर साल कुछ अलग करते हैं।
गो ईस्ट और वेस्ट, अल्ताफ बाली
बेस्ट।
तो ये थे दोस्तों man of the match Hivali express Yogesh Bhoir. Presentation box से मैं आपको सीधे लिए चलता हूं कमेंट्री बॉक्स में, जहां कंप्यूटर कमेंटेटर सुभाष धुमाल तैयार हैं।
अ, खूप खूप धन्यवाद अ, सिद्दीक बाबे सर. भिवंडी प्रीमियर लीग अ, पर्व चौथा आपण पाहतोय आणि तमाम अ, भिवंडी वासियांना नक्कीच या पर्वावर आहे गौरव, कारण अ, या अगोदरच्या तीन बी पी एल स्पर्धा आपण अ, डेच्या स्वरूपामध्ये पाहायला मिळतात, दिवसा पाहिल्यानंतर मात्र डे नाईट स्वरूपामध्ये ही पहिलीच भिवंडी प्रीमियर लीग स्पर्धा पाहायला मिळते. बी पी एल सीझन फोरमधील ही चौ तिसरी लढत अ, पाहायला मिळेल बर्फानी बाबा विपक्ष जागृत मराठा राहणार या दोन संघामध्ये. हा सलामी जोडी मैदानामध्ये पाठवायचे आहे. जागृत मराठा राहनाल संघाने टॉस जिंकून प्रथम क्षेत्ररक्षण स्वीकारलेलं आहे आणि फलंदाजीसाठी आमंत्रित केलेले आहे बर्फानी बाबा टेमघर या संघाला.
अ, यूपी से हमारे बीच, अ, मेरे करीबी दोस्त लारेब खान आए हैं। आपने आजमगढ़ प्रीमियर लीग देखा था, उसका एक हिस्सा है। लारेब, हम आपका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। रिक्वेस्ट है आपको हमारे वीआईपी मंच पे आना है।
देखिए ऑन फील्ड अंपायर आपको इस बात का ध्यान देना चाहिए और हमारे कमेंटेटर्स आपको भी मेंशन करना चाहिए, स्पेशल स्कोरर इम्पैक्ट प्लेयर का आपको जब इशारा आए अंपायर की तरफ से, थोड़ा देर तक जब तक कमेंटेटर ना कहें आपको ध्यान देना है। और तमाम टीमों को फिर से इतला दूं आपको, हमने ऑक्शन में बताया था कि बीपीएल में इम्पैक्ट प्लेयर का चलन है और दो टीमें यूज़ भी कर चुकी। खेल की शुरुआत कंप्यूटर कमेंटेटर शुभा धुमाल के साथ। आज काफ़ी रंग भर रहे हैं अजय गरत और शुभा धुमाल।
ग्रुप ए मधील सामने आपण पाहतोय. आतापर्यंत दोन सामने झालेले आहेत. हा तिसरा सामना आपल्याला पाहायला मिळेल आणि दोन्ही संघ प्रथमच खेळताना आपल्याला पाहायला मिळतील. बर्फानी बाबा विपक्ष जागृत मराठा रानाल. जागृत मराठा रानाल संघाने टॉस जिंकून प्रथम फिल्डिंग करण्याचा डिसिजन घेतलेला आहे आणि BATTING साठी इन्व्हाइट इथे केले गेलेलं आहे बर्फानी बाबा टेमघर या संघाला. मागील सामना अगदी एकतर्फी सामना पाहायला मिळाला होता, ज्या सामन्यामध्ये नक्कीच योगेश भोईर विकेट हॅट्रिक टेकर गोलंदाज बी पी एल सीझन फोरमधील पाहायला मिळाला होता आणि तोच ठरला होता त्या सामन्याचा सामनावीर. पहिल्या सामन्यामध्ये रन फेस्टिवल पाहिलं होतं, त्यानंतर दुसऱ्या सामन्यामध्ये रनांसाठी झगडताना संघर्ष करताना फलंदाजांना पाहिलं होतं. पाहूया तिसरा सामना कशा प्रकारे रंगतोय. दोन्ही सलामीचे बॅटर आता मात्र मैदानामध्ये आलेले आहेत. Top opener on the ground. Striker फलंदाज सागर पाटील नॉन स्ट्राईकला आपण पाहतोय फलंदाज संदेश केने. तर गोलंदाजीला सुरुवात करतोय गोलंदाज जागृत मराठा राहणार संघाकडून प्रतीक पाटील.
पहिला चेंडू लॉ फुलटा चेंडू ऑन साईडला चेंडू टोललेला आहे. क्षेत्ररक्षक प्रोटेक्शन पाहायला मिळतंय डीप मिड रिजनमध्ये. एका धावेने स्वतःच आणि संघाचा अकाउंट ओपन करताना पाहतोय फलंदाज सागर पाटील याला.
देखिए कॉन्फिडेंट लुकिंग शॉट जब लगता है बल्ले के बीचों बीच, जब आप पहली गेंद का सामना करते हैं तो बैट्समैन का आत्मविश्वास बढ़ जाता है।
अगदी बरोबर. आणि बॅटच्या मधोमध चेंडू त्याने घेतला होता. नक्कीच या फटक्याने त्याचा आत्मविश्वास वाढला जाणार आहे. हे आपण पाहू शकता बर्फानी बाबा विपक्ष जागृत मराठा राहणार या दोन संघामधील सामना. फ्रंट अँड गोलंदाज प्रतीक पाटील पुन्हा एकदा व्ही आय कुणवलताना. इथे मात्र जोरदार अपील, अतिशय जोरदार अपील पाहायला मिळतोय. पूर्णपणे भेट चकित केलं होतं फलंदाजाला.
आज सुभाष आपने देखा कि विकेट कीपिंग का स्तर काफी ऊंचा लग रहा है। Excellent wicket keeping from all team.
अगदी बरोबर. मागील सामन्यामध्ये फरदीन काजी यांनी काही इंस्ट्रक्शन केलं होतं आणि या सामन्यात.